पांच दिन से दिल्ली में तनाव है, 23 फरवरी की रात को जापराबाद मेट्रो स्टेशन पर भीड के इकठा होने के बाद भड की हिंसा डंगों में तबदील हो गई, इन डंगों में अब तक 42 की मौत हो चुकी है, जबकि 350 से ज्यादा लोग घायल है, मरने वालों का आंकड दराज 85 साल की अकबरी है, अकबरी का घर दंगाईयों ने जला दिया, उस वक्त वे घर पर ही थी, जबकि सबसे छोटे हाशिम और अमान थे, दोनों की उम्र 17 साल ही थी, हाशिम भाई के साथ परिवार वालों के पास जा रहे थे, तभी उन्हें दंगाईयों ने माच दिय और अमान घर से दूद लेने निकले थे, तभी उन्हें गोली माच दी, दिल्ली के करीब 15 इलाकों में दंगे भड़के, कई लोग जिन्दा जला दिये गए, तो कई लोगों को चाकु तलवार जैसे धारदार हत्यारों से हमला कर माच दिया गया, दंगों में जान गनवान में ज्यादतर लोग गरीब थे, अपने परिवार में इकलोते कमाने वाले भी, किसी की हफते भर पहले ही शादी हुई थी, तो किसी की पतनी प्रेगनेंट थी, अभी तक मरने वाले 42 लोगों में से 30 की पहटान हो गई है, एक, शाहीद अलवी, उम्र, 24 साल बुलन शाहर के रहने वाले शाहीद आटो ड्राइवर थे, दंगायों ने उन्हें पेट पर गोली मारी थी, चार महीने पहले ही शाहीद की शादी हुई थी, उनकी पतनी शाजिया प्रेगनेंट है, दो, मोहमद फुरकान, उम्र, 32 साल मूल रूप से उतर प्रदेश के रहने वाले फुरक राहुल सुलंकी, उम्र, 26 साल सिविल इंजिनेरिंग की पढ़ाई करने के बाद प्राइवेट कमपनी में नौकरी करते थे राहुल, दंगायों ने उनको गोली मारी थी, उनके पिता हरी सिंग सुलंकी के मताबिक, राहुल की बड़ी बेहन की शादी अप्रेल में होनी थी चार, अश्वाक हुसेन, उम्र, 22 साल, इलेक्ट्रिशियन का काम करते थे, दंगायों ने उन्हें पांच गोली मारी थी, 11 फरवरी को ही अश्वाक की शादी हुई थी, अश्वाक हुसेन पांच, विनोद कुमार, उम्र, 50 साल घोनना चौक में अर्विंद नगर के रहने व इतिन घायल हो गया था, दंगायों ने उनकी बाइक भी जला दी थी, 6 दिनेश कुमार, उम्र, 35 साल ड्राइवर थे और इसी से अपनी पतनी और दो बच्चों को खर्चा चलाते थे, दिनेश को 7-8 घंटे तक वेंटिलेटर पर भी रखा गया, लेकिन बचाया नहीं जा सक 7-अकबरी, उम्र, 85 साल दिल्ली के गामरी गाउंव में रहती थी अकबरी, उनका बेटा मोहम्मद साइद घर पर ही कपड़ों की दुकान चलाता था, दंगायों ने जिस वक्त उनका घर जलाया, उस वक्त अकबरी घर पर ही थी, इसी में उनकी मौत हो गई, अकबरी 8, रत स्थान के सीकर के रहने वाले रतनलाल दिली पुलिस में कौनस्टेबल थे, हाल ही में उनकी पोस्टिंग उकलपुरी में एसी पी ऑफिस में हेड कौनस्टेबल के तौर पर हुई थी, उनके परिवार में पतनी और तीन बचे हैं, रतनलाल नौल, अंकित शर्मा, उम्र, 25 स अंकित इंटेलिजेंस ब्यूरो, आई बी, में बत और सेक्योरिटी असिस्टेंट काम करते थे, वे कई दिनों से लापता थे, उनका शवचांद बाग इलाके में एक नाले से मिला था, अंकित शर्मा दस, राहुल इठाकुर, उम्र, 23 साल भजनपुरा इलाके में रहने व गया, लेकिन जान नहीं बच सकी, ग्यारा, सुलेमान, उम्र, 22 साल उत्तरप्रदेश के हापुर जिले के रहने वाले सुलेमान दिली में लोहे का काम करते थे, सुमवार से ही वे लापता थे, गुरुवार को उनका शवजी टीबी हॉस्पिटल लाया गया, बारा, मुहमद इर्फान, उम्र, 32 साल, मजदूरी करके हर महीने 8000 रुपे कमाते थे, इसी से परिवार का खर चलता था, उनके परिवार में मा, पतनी और दो बच्चे थे, तेरा, मुशरफ, उम्र, 35 साल, उत्तरप्रदेश के बदायुजिले के रहने वाले मुशरफ दिली में ड्राइव की नौकरी करते थे, उनके परिवार में पतनी और तीन बच्चे थे, दंगायों ने उन्हें मार कर उनका शवग कुलपुरी में एक नाले में फेंक दिया था, 14 संजीत ठाकुर, उम्र, 32 साल संजीत वेल्डिंग का काम करते थे, वे जब घर लोट रहे थे, तब ही दंगाय उनके पर पत्थर से हमला कर दिया, उनके परिवार में पतनी और दो बच्चे हैं, 15, आलोकतिवारी, उम्र, 24 साल कारडबोर्ड फेक्टरी में काम करते थे और दिल्ली के करावलनगर इलाके में रहते थे, उनके परिवार में पतनी और दो बच्चे हैं, 16, मुबारक अली, 35 साल मुबारक भजनपुरा इलाके में पेंटर का काम करते थे तीन दिन से लापता थे उनके परिवार में पतनी और तीन बच्चे दो बेटियां और एक लड़ का है 17. मुहम्मद शाहभान 22 साल मुस्तफाबाद के रहने वाले मुहम्मद शाह बान वेल्डिंग शॉप चलाते थे दंगाईों ने उन्हें उस वक्त गोली मारी जब वे दुकान बंद कर रहे थे इतना ही नहीं दंगाईों ने उनकी दुकान भी जला दी थी 18. अनवर 58 साल शिव विहार इलाके में पॉल्ट्री फार्म, मुर्गी पालन चलाते थे इसी से उनके परिवार का खर्ट चलता था उनके परिवार में पत्नी और दो बेटिया हैं दंगाईों ने उन्हें जला दिया था 19. आमिर 30 साल मुस्तफाबाद में रहते थे बुद्वार से ही लापता थे गुरुवार को उनका शव मिला 20. हाशिम उम्र 17 साल आमिर के भाई थे हाशिम भी बुद्वार से ही लापता थे उनका शव भी गुरुवार को ही मिला 21. वीर भान उम्र 50 साल अपना खुद का काम करते थे दंगाईों ने करावलनगर इलाके में उन्हें गोली माच दी थी उनके परिवार में पत्नी 22 साल का बेटा और 15 साल की बेटी है वीर भान 22, मुदसिर खान, उम्र 35 साल आटो ड्राइवर का काम कर परिवार का खर्च चलाते थे उनके परिवार में उनके दो बच्चे थे दंगाईों ने उन्हें गोली माच दी थी तेस, इश्टिया खान, उम्र 24 साल करदमपुरी इलाके में रहते थे वहां वेल्डिंग मशीन बनाने का काम करते थे उनके परिवार में पत्नी, तीन साल की बेटी और छे महीने का बेटा था दंगाईों ने उनके पेट में गोली माच दी थी 24, मुहम्मद यूसुप उम्र, 52 साल ओल्ड मुस्तफाबाद के रहने वाले यूसुप कार पेंटर थे उनके साथ बच्चे हैं नौयदा से जब वे अपने घर लोट रहे थे, तभी भी इनने उन पर हमला कर दिया 25, दीपक कुमार उम्र, 34 साल जहिल मिल इलाके में एक प्राइवेट फेक्टरी में काम करते थे उनके परिवार में पत्नी और दो बचे, एक बेटा, एक बेटी, थे दंगायों ने उन्हें गोली माच दी थी 26, जाकिर उम्र, 24 साल ब्रिजपुरी के रहने वाले जाकिर वेलडर थे मंगलवार को दंगायों ने उन्हें गोली माच दी थी उनके पेट पर कई घाव थे 27, परवेज आलम उम्र, पचास साल घोंडा के रहने वाले पर वेज गयराज चलाते थे, दंगाईों ने उन्हें गोली मारी थी 28, महताब उम्र, इके साल कंस्ट्रक्शन मवरकर का काम करते थे महताब, उन्हें भीर ने मार्च दिया था 29, महरूप हाली 30 साल भजनपुरा में इलेक्ट्रिक शॉप चलाते थे, दंगाईों ने उन्हें गोली मार्च दी थी 30, अमान उम्र, 17 साल, अमान को लोकनायक अस्पताल लाया गया था, लेकिन उनकी मौत हो गई अमान घर से दूद लेने के लिए निकले थे, तभी जब प्रबाद मेट्रो स्टेशन के पास उन्हें गोली मार्च दी गई